C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है।
पाठ चौदह, Akbari Lota. पृष्ठ अस्सी।
लाला झाऊलाल को खाने पीने की कमी नहीं थी। काशी के ठठेरी बाज़ार में मकान था। नीचे की दुकानों से एक सौ रुपये मासिक के करीब किराया उतर आता था। अच्छा खाते थे अच्छा पहनते थे, पर ढाई सौ रुपए तो एक साथ आँख सेकने के लिए भी न मिलते थे। इसलिए जब उनकी पत्नी ने एक दिन एकाएक ढाई सौ रुपए की मांग पेश की, तब उनका जी एक बार ज़ोर से सनसनाया और फिर बैठ गया। उनकी यह दशा देखकर पत्नी ने कहा,
डरिए मत, आप देने में असमर्थ हो तो मैं अपने भाई से मांग लूँ।
लाला झाऊलाल तिल मिला उठे। उन्होंने रोब के साथ कहा, अजी हटो, ढाई सौ रुपए के लिए भाई से भीख मांगोगी? मुझसे ले लेना।
पृष्ठ इक्यासी। लेकिन मुझे इसी ज़िंदगी में चाहिए।
अजी इसी सप्ताह में ले लेना।
सप्ताह से आपका तात्पर्य सात दिन से है या सात वर्ष से?
लाला झाऊलाल ने रोब के साथ खड़े होते हुए कहा, आज से सातवें दिन मुझसे ढाई सौ रुपए ले लेना। लेकिन जब चार दिन ज्यों त्यों में यूँ ही बीत गए और रुपयों का कोई प्रबंध न हो सका, तब उन्हें चिंता होने लगी। प्रश्न अपनी प्रतिष्ठा का था, अपने ही घर में अपनी साख का था। देने का पक्का वादा करके अगर अब दे न सके तो अपने मन में वह क्या सोचेगी? उसकी नज़रों में उसका क्या मूल्य रह जाएगा? अपनी वाहवाही की सैकड़ों गाथाएँ सुना चुके थे। अब जो एक काम पड़ा तो चारों खाने चित हो रहे। यह पहली बार उसने मुँह खोलकर कुछ रुपयों का सवाल किया था। इस समय अगर दुम दबाकर निकल भागते हैं तो फिर उसे क्या मुँह दिखलाएँगे?
खैर, एक दिन और बीता। पाँचवें दिन घबराकर उन्होंने पंडित बिलवासी मिश्र को अपनी विपदा सुनाई। संयोग कुछ ऐसा बिगड़ा था कि बिलवासी जी भी उस समय बिल्कुल खुक थे। उन्होंने कहा,
मेरे पास है तो नहीं, पर मैं कहीं से मांग जांच कर लाने की कोशिश करूँगा और अगर मिल गया तो कल शाम को तुमसे मकान पर मिलूँगा।
वही शाम आज थी, हफ़्ते का अंतिम दिन। कल ढाई सौ रुपए या तो गिन देना है या सारी हेकड़ी से हाथ धोना है। ये सच है कि कल रुपया न आने पर उनकी स्त्री उन्हें डामल फांसी न कर देगी, केवल जरा सा हंस देगी, पर वह कैसी हँसी होगी? कल्पना मात्र से झाऊ लाल में मरोड़ पैदा हो जाती थी। आज शाम को पंडित बिलवासी मिश्र को आना था। यदि ना आए तो? या कहीं रुपया का प्रबंध वे ना कर सके? पृष्ठ बयासी।
इसी उधेड़बुन में पड़े लाला झाऊलाल छत पर टहल रहे थे। कुछ प्यास मालूम हुई, उन्होंने नौकर को आवाज़ दी, नौकर नहीं था। खुद उनकी पत्नी पानी लेकर आई। वह पानी तो ज़रूर लाई, पर गिलास लाना भूल गई थी। केवल लोटे में पानी लिए वह प्रकट हुई। फिर लोटा भी संयोग से वह जो अपनी बेढंगी सूरत के कारण लाला झाऊलाल को सदा से नापसंद था। था तो नया, साल दो साल का ही बना, पर कुछ ऐसी गढ़न उस लोटे की थी कि उसका बाप डमरू माँ चिलम रही हो। लाला ने लोटा ले लिया, बोले कुछ नहीं, अपनी पत्नी का अदब मानते थे, मानना ही चाहिए। इसी को सभ्यता कहते हैं। जो पति अपनी पत्नी का ना हुआ वह पति कैसा। फिर उन्होंने यह भी सोचा कि लोटे में पानी दे तब भी गनीमत है, अभी अगर चूं कर देता हूँ तो बाल्टी में भोजन मिलेगा, तब क्या करना बाकी रह जाएगा। लाला अपना गुस्सा पीकर पानी पीने लगे। उस समय वे छत की मुंडेर के पास ही खड़े थे। जिन बुजुर्गों ने पानी पीने के संबंध में यह नियम बनाए थे कि खड़े खड़े पानी न पियो, सोते समय पानी न पियो, दौड़ने के बाद पानी न पियो, उन्हें पता नहीं कभी यह भी नियम बनाया या नहीं कि छत की मुंडेर के पास खड़े होकर पानी न पियो। जान पड़ता है कि इस महत्वपूर्ण विषय पर उन लोगों ने कुछ नहीं कहा है। लाला झाऊलाल मुश्किल से दो एक घूंट ही पी पाए होंगे कि न जाने कैसे उनका हाथ हिल उठा और लोटा छूट गया। लोटे ने दाएँ देखा ना बाएँ, वह नीचे गली की ओर चल पड़ा। अपने वेग में उल्का को लजाता हुआ वह आँखों से ओझल हो गया। किसी जमाने में न्यूटन नाम के किसी खुराफाती ने पृथ्वी की आकर्षण शक्ति के नाम की एक चीज ईजाद की थी। कहना ना होगा कि यह सारी शक्ति इस समय लोटे के पक्ष में थी।
पृष्ठ तिरासी। लाला को काटो तो बदन में खून नहीं। ऐसी चलती हुई गली में ऊँचे तिमंजिले से भरे हुए लोटे का गिरना हँसी खेल नहीं। यह लोटा न जाने किस अनाधिकारी के झोपड़े पर काशीवास का संदेश लेकर पहुंचेगा। कुछ हुआ भी ऐसा ही। गली में ज़ोर का हल्ला उठा। लाला झाऊ लाल जब तब दौड़कर नीचे उतरे, तब तक एक भारी भीड़ उनके आँगन में घुस आई। लाला झाऊ लाल ने देखा कि इस भीड़ में प्रधान पात्र एक अंग्रेज़ है, जो नख शिख से भीगा हुआ है और जो अपने एक पैर को हाथ से सहलाता हुआ दूसरे पैर पर नाच रहा है। उसी के पास अपराधी लोटे को भी देखकर लाला झाऊलाल जी ने फ़ौरन दो और दो जोड़कर स्थिति को समझ लिया। गिरने के पूर्व लोटा एक दुकान के सायबान से टकराया। वहाँ टकराकर उस दुकान पर खड़े उस अंग्रेज़ को उसने सांगोपांग स्नान कराया और फिर उसी के बूट पर आ गिरा। उस अंग्रेज़ को जब मालूम हुआ कि लाला झाऊलाल ही उस लोटे के मालिक हैं, तब उसने केवल एक काम किया, अपने मुँह को खोलकर खुला छोड़ दिया। लाला झाऊलाल को आज ही यह मालूम हुआ कि अंग्रेज़ी भाषा में गालियों का ऐसा प्रकांड कोश है।
इसी समय पंडित बिलवासी मिश्र भीड़ को चीरते हुए आँगन में आते दिखाई पड़े। उन्होंने आते ही पहला काम यह किया कि उस अंग्रेज़ को छोड़कर और जितने आदमी आँगन में घुस आए थे, सबको बाहर निकाल दिया। फिर आँगन में कुर्सी रखकर उन्होंने साहब से कहा, आपके पैर में शायद कुछ चोट आ गई है, अब आप आराम से कुर्सी पर बैठ जाइए। साहब बिलवासी जी को धन्यवाद देते हुए बैठ गए और लाला झाऊलाल की ओर इशारा करके बोले, आप इस शख्स को जानते हैं? बिल्कुल नहीं। और मैं ऐसे आदमी को जानना भी नहीं चाहता जो निरीह राह चलतों पर लोटे के वार करे।
पृष्ठ चौरासी।
मेरी समझ में he is a dangerous lunatic, यानी यह खतरनाक पागल है। नहीं, मेरी समझ में he is a dangerous criminal, नहीं, यह खतरनाक मुजरिम है।
परमात्मा ने लाला झाऊलाल की आँखों को इस समय कहीं देखने के साथ खाने की भी शक्ति दे दी होती तो यह निश्चय है कि अब तक बिलवासी जी को वे अपनी आँखों से खा चुके होते। वे कुछ समझ नहीं पाते थे कि बिलवासी जी को इस समय क्या हो गया है। पृष्ठ पिचासी। साहब ने बिलवासी जी से पूछा,
तो क्या करना चाहिए?
पुलिस में इस मामले की रिपोर्ट कर दीजिए, जिससे यह आदमी फ़ौरन हिरासत में ले लिया जाए।
पुलिस स्टेशन है कहाँ?
पास ही है, चलिए मैं बताऊँ।
चलिए।
अभी चला। आपकी इजाज़त हो तो पहले मैं इस लोटे को इस आदमी से खरीद लूँ। क्यों जी, बेचोगे? मैं पचास रुपए तक इसके दाम दे सकता हूँ। लाला झाऊलाल तो चुप रहे, पर साहब ने पूछा,
इस रद्दी लोटे के आप पचास रुपए क्यों दे रहे हैं?
आप इस लोटे को रद्दी बताते हैं? आश्चर्य, मैं तो आपको एक विज्ञ और सुशिक्षित आदमी समझता था।
आखिर बात क्या है, कुछ बताइए भी।
जनाब, ये एक ऐतिहासिक लोटा जान पड़ता है, और जान क्या पड़ता है, मुझे पूरा विश्वास है। यह वह प्रसिद्ध Akbari Lota है जिसकी तलाश में संसार भर के म्यूज़ियम परेशान हैं।
ये बात?
जी जनाब, सोलहवीं शताब्दी की बात है। बादशाह हुमायूं शेरशाह से हार कर भागा था और सिंध के रेगिस्तान में मारा मारा फिर रहा था। एक अवसर पर प्यास से उसकी जान निकल रही थी। उस समय एक ब्राह्मण ने इसी लोटे से पानी पिलाकर उसकी जान बचाई थी। हुमायूं के बाद Akbar ने उस ब्राह्मण का पता लगाकर उससे इस लोटे को ले लिया और इसके बदले में उसे इसी प्रकार के दस सोने के लोटे प्रदान किए। यह लोटा सम्राट Akbar को बहुत प्यारा था, इसी से इसका नाम Akbari Lota पड़ा। वह बराबर इसी से वज़ू करता था। सन सत्तावन तक इसके शाही घराने में रहने का पता है, पर इसके बाद लापता हो गया। कलकत्ता के म्यूज़ियम में इसका प्लास्टर का मॉडल रखा हुआ है। पता नहीं ये लोटा इस आदमी के पास कैसे आया।
म्यूज़ियम वालों को पता चले तो फैंसी दाम देकर खरीद ले जाएँ। पृष्ठ छियासी।
इस विवरण को सुनते सुनते साहब की आँखों पर लोभ और आश्चर्य का ऐसा प्रभाव पड़ा कि वे कौड़ी के आकार से बढ़कर पकौड़ी के आकार की हो गईं। उसने बिलवासी जी से पूछा तो आप इस लोटे का क्या करिएगा?
मुझे पुरानी और ऐतिहासिक चीज़ों के संग्रह का शौक है।
मुझे भी पुरानी और ऐतिहासिक चीज़ों के संग्रह करने का शौक है। जिस समय यह लोटा मेरे ऊपर गिरा था, उस समय मैं यही कर रहा था। उस दुकान से पीतल की कुछ पुरानी मूर्तियाँ खरीद रहा था।
जो कुछ हो, लोटा मैं ही खरीदूँगा।
वाह, आप कैसे खरीदेंगे? मैं खरीदूँगा? ये मेरा हक है।
हक है?
ज़रूर हक है। यह बताइए कि उस लोटे के पानी से आपने स्नान किया या मैंने?
आपने।
वह आपके पैरों पर गिरा या मेरे?
आपके।
अंगूठा उसने आपका भुरता किया या मेरा?
आपका।
इसलिए उसे खरीदने का हक मेरा है।
ये सब बकवास है। दाम लगाइए, जो अधिक दे, वह ले जाए।
यही सही? आप इसका पचास रुपया लगा रहे थे, मैं सौ देता हूँ।
मैं डेढ़ सौ देता हूँ।
मैं दो सौ देता हूँ।
अजी मैं ढाई सौ देता हूँ।
यह कहकर बिलवासी जी ने ढाई सौ के नोट लाला झाऊलाल के आगे फेंक दिए। साहब को भी ताव आ गया। उसने कहा, आप ढाई सौ देते हैं तो मैं पाँच सौ देता हूँ। अब चलिए। बिलवासी जी अफसोस के साथ अपने रुपए उठाने लगे। मानो अपनी आशाओं की लाश उठा रहे हों। साहब की ओर देखकर उन्होंने कहा, लोटा आपका हुआ, ले जाइए, मेरे पास ढाई सौ से अधिक नहीं है।
पृष्ठ सत्तासी। यह सुनना था कि साहब के चेहरे पर प्रसन्नता की कूची गिर गई। उसने झपट कर लोटा लिया और बोला,
अब मैं हंसता हुआ अपने देश लौटूँगा। मेजर डगलस की डींग सुनते सुनते मेरे कान पक गए थे।
मेजर डगलस कौन है?
मेजर डगलस मेरे पड़ोसी हैं। पुरानी चीज़ों के संग्रह करने में मेरी उनकी होड़ रहती है। गत वर्ष वे हिंदुस्तान आए थे और यहाँ से जहांगीरी अंडा ले गए थे।
जहांगीरी अंडा?
हाँ, जहांगीरी अंडा। मेजर डगलस ने समझ रखा था कि हिंदुस्तान से वे ही अच्छी चीज़ें ले सकते हैं।
पर जहांगीरी अंडा है क्या?
आप जानते होंगे कि एक कबूतर ने नूर जहाँ से जहांगीर का प्रेम कराया था। जहांगीर के पूछने पर कि मेरा एक कबूतर तुमने कैसे उड़ जाने दिया, नूर जहाँ ने उसके दूसरे कबूतर को उड़ाकर बताया था कि ऐसे। उसके इस भोलेपन पर जहांगीर दिलो जान से निछावर हो गया। उसी क्षण से उसने अपने को नूर जहाँ के हाथ कर दिया।
कबूतर का यह एहसान वह नहीं भूला। उसके एक अंडे को बड़े जतन से रख छोड़ा। एक बिल्लोर की हांडी में वह उसके सामने टंगा रहता था। बाद में वही अंडा जहांगीरी अंडा के नाम से प्रसिद्ध हुआ। उसी को मेजर डगलस ने पार साल दिल्ली में एक मुसलमान सज्जन से तीन सौ रुपए में खरीदा।
यह बात?
हाँ, पर अब मेरे आगे दून की नहीं ले सकते। मेरा Akbari Lota उनके जहांगीरी अंडे से भी एक पुश्त पुराना है।
इस रिश्ते से तो आपका लोटा उस अंडे का बाप हुआ।
साहब ने लाला झाऊलाल को पांच सौ रुपए देकर अपनी राह ली। लाला झाऊलाल का चेहरा इस समय देखते बनता था। जान पड़ता था कि मुंह पर छह दिन की बढ़ी हुई दाढ़ी का एक एक बाल मारे प्रसन्नता के लहरा रहा है।
पृष्ठ अट्ठासी। उन्होंने पूछा, बिलवासी जी, मेरे लिए ढाई सौ रुपया घर से लेकर आए? पर आपके पास तो थे नहीं।
इस भेद को मेरे सिवाय मेरा ईश्वर ही जानता है। आप उसी से पूछ लीजिए, मैं नहीं बताऊंगा।
पर आप चले कहाँ? अभी मुझे आपसे काम है, दो घंटे तक।
दो घंटे तक?
हाँ और क्या? अभी मैं आपकी पीठ ठोककर शाबाशी दूँगा। एक घंटा इसमें लगेगा, फिर गले लगाकर धन्यवाद दूँगा। एक घंटा इसमें भी लग जाएगा।
अच्छा, पहले पांच सौ रुपए गिनकर सहेज लीजिए।
रुपया अगर अपना हो तो उसे सहेजना एक ऐसा सुखद मनमोहक कार्य है कि मनुष्य उस समय सहज में ही तन्मयता प्राप्त कर लेता है। लाला झाऊ लाल ने अपना कार्य समाप्त करके ऊपर देखा, पर बिलवासी जी इस बीच अंतर्धान हो गए। उस दिन रात्रि में बिलवासी जी को देर तक नींद नहीं आई। वे चादर लपेटे चारपाई पर पड़े रहे। एक बजे वे उठे। धीरे, बहुत धीरे से अपनी सोई हुई पत्नी के गले से उन्होंने सोने की वह सिकड़ी निकाली जिसमें एक ताली बंधी हुई थी। फिर उसके कमरे में जाकर उन्होंने उस ताली से संदूक खोला। उसमें ढाई सौ के नोट ज्यों के त्यों रखकर उन्होंने उसे बंद कर दिया। फिर दबे पांव लौटकर ताली को उन्होंने पूर्ववत अपनी पत्नी के गले में डाल दिया। इसके बाद उन्होंने हंसकर अंगड़ाई ली। दूसरे दिन सुबह आठ बजे तक चैन की नींद सोए।
अन्नपूर्णानंद वर्मा।
पृष्ठ नवासी। प्रश्न अभ्यास।
कहानी की बात।
एक, लाला ने लोटा ले लिया। बोले कुछ नहीं। अपनी पत्नी का अदब मानते थे। लाला झाऊ लाल को बेढंगा लोटा बिल्कुल पसंद नहीं था। फिर भी उन्होंने चुपचाप लोटा ले लिया। आपके विचार से वे चुप क्यों रहे? अपने विचार लिखिए।
दो, लाला झाऊलाल जी ने फौरन दो और दो जोड़कर स्थिति को समझ लिया। आपके विचार से लाला झाऊलाल ने कौन-कौन सी बातें समझ ली होंगी?
तीन, अंग्रेज़ के सामने बिलवासी जी ने झाऊलाल को पहचानने तक से क्यों इनकार कर दिया था? आपके विचार से बिलवासी जी ऐसा अजीब व्यवहार क्यों कर रहे थे? स्पष्ट कीजिए।
चार, बिलवासी जी ने रुपयों का प्रबंध कहाँ से किया था? लिखिए।
पाँच, आपके विचार से अंग्रेज़ ने यह पुराना लोटा क्यों खरीद लिया? आपस में चर्चा करके वास्तविक कारण की खोज कीजिए और लिखिए।
अनुमान और कल्पना।
एक, इस भेद को मेरे सिवाय मेरा ईश्वर ही जानता है। आप उसी से पूछ लीजिए, मैं नहीं बताऊँगा। बिलवासी जी ने यह बात किससे और क्यों कही, लिखिए।
दो, उस दिन रात्रि में बिलवासी जी को देर तक नींद नहीं आई। समस्या झाऊलाल की थी और नींद बिलवासी की उड़ी तो क्यों? लिखिए।
तीन, लेकिन मुझे इसी ज़िंदगी में चाहिए। अजी, इसी सप्ताह में ले लेना। सप्ताह से आपका तात्पर्य सात दिन से है या सात वर्ष से? पृष्ठ नब्बे। झाऊलाल और उनकी पत्नी के बीच की इस बातचीत से क्या पता चलता है? लिखिए।
क्या होता यदि एक अंग्रेज़ लोटा न खरीदता?
दो, यदि अंग्रेज़ पुलिस को बुला लेता।
तीन, जब बिलवासी अपनी पत्नी के गले से चाबी निकाल रहे थे, तभी उनकी पत्नी जाग जाती। पता कीजिए।
एक, अपने वेग में उल्का को लजाता हुआ वह आँखों से ओझल हो गया। उल्का क्या होती है? उल्का और ग्रहों में कौन-कौन सी समानताएँ और अंतर होते हैं?
दो, इस कहानी में आपने दो चीज़ों के बारे में मज़ेदार कहानियाँ पढ़ी। अकबरी लोटे की कहानी और जहांगीरी अंडे की कहानी। आपके विचार से ये कहानियाँ सच्ची हैं या काल्पनिक?
तीन, अपने घर या कक्षा की किसी पुरानी चीज़ के बारे में ऐसी ही कोई मज़ेदार कहानी बनाइए।
चार, बिलवासी जी ने जिस तरीके से रुपयों का प्रबंध किया, वह सही था या गलत? भाषा की बात।
एक, इस कहानी में लेखक ने जगह-जगह पर सीधी बात कहने के बदले रोचक मुहावरों, उदाहरणों आदि के द्वारा कहकर अपनी बात को और अधिक मज़ेदार, रोचक बना दिया है। कहानी से वे वाक्य चुनकर लिखिए जो आपको सबसे अधिक मज़ेदार लगे।
दो, इस कहानी में लेखक ने अनेक मुहावरों का प्रयोग किया है। कहानी में से पाँच मुहावरे चुनकर उनका प्रयोग करते हुए वाक्य लिखिए।
पृष्ठ इक्यानवे।
शब्दार्थ, अदब,
शिष्टाचार लिहाज।
डामल फांसी,
आजीवन कारावास का दंड, देश निकाला।
मुंडेर,
छत के आसपास बनाई जाने वाली दीवार।
सायबान,
वह छप्पर या कपड़ा आदि का पर्दा जो धूप और वर्षा से बचाव के लिए मकान या दुकान के आगे लगाया जाता है।
खुराफाती,
शरारती।
गढ़न,
बनावट।
सांगोपांग,
पूरी तरह ऊपर से नीचे तक।
ईजाद,
खोज, अन्वेषण।
पारसाल,
पिछले वर्ष।
तन्मयता,
मग्न हो जाना।
अंतर्धान।
अदृश्य। अभी आप सुन रहे थे पाठ चौदह, Akbari Lota. प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.